अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम PSY402 के लेसन नंबर 42 को डिस्कस करेंगे। इसके अंदर हम टॉपिक 182 से लेकर 183 यानी दो टॉपिक जो इसके अंदर कवर करेंगे। प्रॉब्लम सॉल्विंग हमारा टॉपिक है। प्रॉब्लम सॉल्विंग कह रहा है कि प्रॉब्लम तब आता है जब हमारी प्रेजेंट स्टेट में और गोल्स में कोई रुकावट आ जाए और इसे फौरी हल ना किया जा सके। प्रॉब्लम दो तरह के होते हैं, वेल डिफाइंड जिनको हल करने से कि जो सिर्फ एक ही करेक्ट जवाब मिलता है, यानी कि उनका एक ही जवाब होता है, करेक्शन जो होता है एक ही तरीका होता है। दूसरे इल डिफाइंड होते हैं, इनका कोई एक करेक्ट जवाब नहीं होता। कह रहे हैं कि गेस्टाल्ट अप्रोच के मुताबिक मसले का बेहतर हल इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि प्रॉब्लम हमारे ब्रेन में किस तरह जो है वो रिप्रेजेंट हो रही है, यानी आप प्रॉब्लम को किस तरह लेते हैं, किस तरह समझते हैं। वो गेस्टाल्ट अप्रोच के बारे में आपको बता दिया। यहाँ पे कह रहा है कि प्रॉब्लम्स को हल करने के तरीके को तब्दील करना रिस्ट्रक्चरिंग कहलाता है। मसलन अचानक से हमारे अंदर एक इंसाइट पैदा हो जाती है और हमें, हम तो कहते हैं कि भाई मुझे तो इस मसले का पता है, मुझे तो इस प्रॉब्लम का हल पता है, इसको रिस्ट्रक्चरिंग कहते हैं। आगे यहाँ पर obstacles to problem solving, fixedness है और फंक्शनल फिक्सनेस है। फिक्सनेस कह रहा है कि एक ही अंदाज से सोचते रहते हैं हम और एक, इसलिए हमें Solution नहीं मिलता। एक चीज़ के मुख्तलिफ हल होते हैं लेकिन हम एक ही अंदाज से सोचते हैं तो हमें इसका Solution नहीं मिलता। फंक्शनल फिक्स्डनेस का है कि किसी ऑब्जेक्ट की के स्पेसिफिक इस्तेमाल पर हम फिक्स हो जाते हैं। मसलन एक एग्जांपल यहाँ पे बड़ी इंटरेस्टिंग एग्जांपल दी गई कि एक बंदे को एक माचिस, एक कुछ कॉमन पिन्स और एक कैंडल दी गई और उसे कहा गया कि बोर्ड पर उसने कैंडल को लगाना है। तो उसने क्या किया कि वो उसके जहन में माचिस का एक इस्तेमाल था कि इससे आग जलाई जाती है, लेकिन वो ये भूल गया था कि माचिस के ज़रिए वो कैंडल को जो है वो बोर्ड पर लगा सकता है। तो आपके सामने नज़र आ रहा है कि किस तरह माचिस को ओपन करके उसके अंदर पिन्स लगाई और उसके ऊपर कैंडल को रख दिया गया। यानी कि ये बताना ही चाह रहा है कि हम जो हैं वो एक ही चीज़ के एक ही फंक्शन में फ़िक्स हो जाते हैं, हम उसके मज़ीद फंक्शंस की तरफ नहीं जाते कि माचिस का जो फंक्शन है वो ये भी था कि वो कैंडल की मदद से कैंडल को जो है वो अपने ऊपर जो है वो प्लेस कर सकती थी। हम समझते रहे कि इसका यही मकसद है कि ये जो चीज़ों को जलाएगी, जलाती है, बस आग जलाने के काम आती है। टॉपिक 183 है अप्रोचेस टू प्रॉब्लम सॉल्विंग। अब ऊपर जो मैंने दो वो एग्जांपल स्किप किए हैं वो जस्ट इसी तरह की एग्जांपल्स हैं जो माचिस की एग्जांपल है, तो तीनों में से एक एग्जांपल भी कर लें तो काफ़ी है।
कह रहा है कि न्यूवेल और साइमन के मुताबिक जब इनिशियल स्टेट से हम स्टार्ट होते हैं और प्रॉब्लम को सॉल्व करना शुरू करते हैं और फाइनली हम इसके Solution की तरफ जाते हैं, गोल स्टेट पर हम पहुंच जाते हैं। इनके दरमियान जो भी स्टेजेस होती हैं इन सबको प्रॉब्लम स्पेस कहते हैं। यहाँ पे एक इसकी एग्जांपल दी हुई है। कह रहा है कि वीवो प्रॉब्लम सॉल्विंग, लोगों को ऑब्ज़र्व करके प्रॉब्लम को सॉल्व करना वीवो प्रॉब्लम सॉल्विंग कहलाता है। यहाँ पे होगा इन्होंने दिया हुआ। अच्छा, लोगों के बिहेव को ऑब्जर्व करके प्रॉब्लम को सीखना बिहेवियर वीवो प्रॉब्लम सॉल्विंग कहला कहते हैं। Expert and novice solve problem, जो एक्सपर्ट होते हैं वो जो हैं जल्दी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं नोविस की निस्बत। नोविस वो लोग होते हैं जो कि ना तजुर्बाकार होते हैं, इसलिए वो प्रॉब्लम को जल्दी सॉल्व नहीं कर पाते। यहाँ पे ये देखें, हाउ एक्सपर्ट सॉल्व प्रॉब्लम, वही यहाँ पे सेम बात की। Expert organize knowledge differently, spend more time analyzing, मतलब ज़्यादा टाइम लगाते हैं चीज़ों को एनालाइज करने में, लेकिन वो उसी एरिया में एक्सपर्ट होते हैं जिसके रिलेटेड वो, जिस फील्ड के रिलेटेड उन्होंने जो है एक्सपीरियंस किया होता है। उसके अलावा दूसरी फील्ड के अंदर वो एक्सपर्ट नहीं होते। फिर जल्दी हम नेक्स्ट लेसन के साथ मिलते हैं। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।